नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है राजस्थान जोधपुर बीकानेर जिले की बड़ी खबरें। राजस्थान के यूडीएच मंत्री शांति धारीवाल ने दिल्ली में बड़ा बयान दिया है। उन्होंने मीडिया से बातचीत में कहा कि राजस्थान में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के नेतृत्व में ही अगला विधानसभा चुनाव लड़ा जाएगा। धारीवाल ने सीएम बदलने के सवाल पर कहा कि मीडिया में छपवाते रहते हैं ताकि जिंदा रहें। वास्तविकता यही है कि जनता, हाईकमान और विधायक यही चाहते हैं कि सीएम कंटिन्यू करें, अशोक गहलोत ही रहें। राजधानी जयपुर में सिंगल यूज प्लास्टिक पर रोक लगाए जाने के लिए अभियान की शुरुआत हो चुकी है। अब इस अभियान में शिक्षा विभाग भी अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। जिला कलेक्टर की अध्यक्षता में गठित कमेटी में शिक्षा विभाग के अधिकारियों को भी शामिल कर उन्हें इसे लेकर स्कूली विद्यार्थियों में सिंगल यूज प्लास्टिक के प्रति जागरूकता पैदा करने के लिए कहा गया है। शहरी क्षेत्र के स्कूलों में ये दायित्व जिला शिक्षा अधिकारी को और ग्रामीण क्षेत्रों में सीबीईओ को ये दायित्व दिया गया है। स्कूलों में विद्यार्थियों को सिंगल यूज प्लास्टिक से होने वाले नुकसान की जानकारी दी जाएगी। टैक्स में छूट दिलाने के नाम पर वाराणसी के रेशम फर्म के मैनेजर संग एक करोड़ सत्तासी लाख रुपए की ठगी के मामले में वाराणसी पुलिस कमिश्नरेट को बड़ी सफलता हाथ लगी है। वाराणसी पुलिस ने ठग गिरोह के सरगना समेत चार ठग को गिरफ्तार किया है। साथ ही ठगी की सारी रकम भी बरामद कर ली है। इस कामयाबी के लिए पुलिस टीम को अब एक लाख रुपए का इनाम देने की घोषणा की गई है। राजसमंद शहर के हाउसिंग बोर्ड में पुलिया के पास जल्द ही ऑडिटोरियम का निर्माण प्रारंभ होगा। 10 करोड़ की लागत से बनने वाले ऑडिटोरियम में 800 लोगों की बैठने की व्यवस्था होगी। इसकी डिजाइन तैयार हो गई है। अब जल्द ही टेंडर प्रक्रिया प्रारंभ होगी। राज्य सरकार ने पिछले बजट में जिला मुख्यालय पर ऑडिटोरियम निर्माण की घोषणा की थी। जिला मुख्यालय पर एक भी ऑडिटोरियम नहीं होने के कारण कार्यक्रम के आयोजन और सामूहिक बैठक आदि करने में परेशानी होती थी। इस परेशानी को देखते हुए राज्य सरकार ने बजट में घोषणा की थी। भरतपुर जिले के बयाना उपखंड में कुंवारे लोगों को झांसे में लेकर नकदी जेवरात लूटकर ले जाने वाले लुटेरी दुल्हनों का गैंग लगातार सक्रिय बना हुआ है। लुटेरी दुल्हनों का ताजा मामला अब बयाना पुलिस सर्किल के गढ़ी बाजना थाना इलाके के गांव बैसोरा में सामने आया है, जहां शादी के नाम पर फिर से धोखाधड़ी हुई। सात लाख लेकर शादी करने वाली लुटेरी दुल्हन बहनें अपने गैंग के साथ शादी के 16 दिन बाद ही लाखों के जेवरात और बीस हजार रुपए की नकदी लेकर घर से चंपत हो गई। सरकारी और निजी कॉलेज में शैक्षिक अवकाश आज रविवार से प्रारंभ होंगे। जून सत्र 2022-23 के यूजी पीजी कक्षाओं के प्रवेश कार्य प्रारंभ होने के साथ संस्थानों के परिसरों में फिर चहल पहल लौटेगी। इस दौरान विश्वविद्यालयों की परीक्षाएं भी चलेंगी। नए शैक्षिक सत्र में कक्षाओं की शुरुआत 1 जुलाई से होगी। सत्र 2021-22 की शुरुआत 1 जुलाई को हुई थी। शैक्षिक कैलेंडर के अनुसार 30 अप्रैल को इसका अंतिम कार्य दिवस रहा। रविवार से सभी कॉलेज में गर्मियों की छुट्टियां रहेंगी।
जोधपुर शहर में पड़ रही भीषण गर्मी और लू को देखते हुए सभी स्कूलों का समय परिवर्तन किया गया है। अब कक्षा सातवीं तक की सभी कक्षाएं सुबह साढ़े सात से ग्यारह बजे तक ही संचालित होंगी। इसके लिए जिला कलेक्टर ने निर्देश जारी कर दिए हैं। जिला कलेक्टर हिमांशु गुप्ता के आदेशानुसार जिले में संचालित समस्त राजकीय निजी विद्यालयों एवं सीबीएसई बोर्ड से संबंधित सभी विद्यालयों में कक्षा एक से चार एवं कक्षा छह से सात में अध्ययनरत समस्त विद्यार्थियों का दो मई से सोलह मई तक समय सुबह साढ़े सात से ग्यारह बजे तक रहेगा। राजस्थान के सरकारी व प्राइवेट स्कूल्स में होम क्लासेस का रिजल्ट 16 मई को घोषित किया जाएगा और 17 मई से स्कूल्स में ग्रीष्मकालीन अवकाश शुरू हो जाएंगे। इससे पहले रिजल्ट घोषित करने की लास्ट डेट 30 अप्रैल थी, लेकिन गर्मी के कारण स्कूल क्लासेस एग्जाम 11 मई तक होने के कारण अब रिजल्ट की डेट्स भी बदल गई है। दरअसल कोरोना के कारण लगातार तीसरा सेशन बाधित हो रहा है। आमतौर पर स्कूल्स के एग्जाम व रिजल्ट का प्रोसेस खत्म होने के बाद एक मई से स्कूल में नया सेशन शुरू हो जाता था, लेकिन इस बार एग्जाम ही खत्म नहीं हुए। खासकर सरकारी स्कूल्स में एग्जाम 11 मई को खत्म होंगे। जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग, खान एवं पेट्रोलियम एवं भूजल विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव डॉक्टर सुबोध अग्रवाल ने कहा कि भरतपुर के बंशी पहाड़पुर की तरह जोधपुर की बेरी गंगा सैंडस्टोन खनिज क्षेत्र का क्लस्टर माइनिंग प्लान बनाकर क्रियान्वित किया जाएगा। वहीं केरू, बड़ली और आसपास के क्षेत्र में उच्च स्तरीय सैंडस्टोन की खनन के लिए राज्य सरकार के उच्चतम स्तर पर निर्णय करवाया जाएगा। डॉक्टर सुबोध अग्रवाल शनिवार को जोधपुर खनिज भवन में जोधपुर वृत्त के माइंस और जियोलॉजी विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों की बैठक को संबोधित कर रहे थे। बीकानेर में एक बार फिर तापमान 45 डिग्री सेल्सियस से ऊपर निकल गया है। शनिवार को बीकानेर में तापमान 45.2 डिग्री सेल्सियस अधिकतम रहा, जबकि पिछले 24 घंटे में न्यूनतम तापमान 26 डिग्री सेल्सियस से अधिक रहा। मौसम विभाग ने पहले ही चेतावनी दी थी कि बीकानेर संभाग के जिलों में सीवियर हीट वेव रह सकती है। अभी एक व दो मई को भी बीकानेर में सीवियर हीट वेव की चेतावनी है। बुजुर्गों व बच्चों को इस मौसम में घर से बाहर नहीं निकलने की सलाह दी गई है। राजस्थान ब्राह्मण महासभा द्वारा परशुराम जयंती पर एक मई से तीन दिवसीय कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। इसमें ब्राह्मण महासम्मेलन व रैली सहित कई कार्यक्रम होंगे। ब्राह्मण महासम्मेलन व रैली की तैयारियों को लेकर महासभा के पदाधिकारी व समाज के लोग जुटे हुए हैं। उन्होंने शनिवार को कार्यक्रम स्थल गांधी मैदान में व्यवस्थाओं का जायजा लिया। पांचवीं और आठवीं बोर्ड की परीक्षा दे रहे नन्हे मुन्ने स्टूडेंट को अब अपने मूल स्कूल से काफी दूर जाकर एग्जाम देना पड़ रहा है, लेकिन बीकानेर शहर के दोनों महात्मा गांधी स्कूल्स के स्टूडेंट्स अपने ही स्कूल परिसर में एग्जाम दे रहे हैं। मजे की बात यह है कि इन दोनों स्कूल्स के पास ही दूसरे सरकारी स्कूल्स भी हैं, लेकिन इसके बाद भी इनका सेंटर खुद का स्कूल ही रहा। वहीं कुछ अन्य सरकारी स्कूल का सेंटर भी नहीं बदला गया। प्राइवेट स्कूल से जुड़े संगठनों ने अब इसका विरोध करना शुरू कर दिया है।
जोधपुर में रायका बाग स्थित जुगल जोड़ी बाबा रामदेव मंदिर में सैनाचार्य अचलानंद गिरी महाराज का जन्म दिवस शनिवार को धूमधाम से मनाया गया। इस दौरान उन्होंने केक काटा। उनके अनुयायियों ने उन्हें मिलकर बधाइयां दी और आशीर्वाद दिया। वहीं कई तरह के सेवा कार्य भी किए गए। इस दौरान गायों को चारा भी डलवाया गया। जोधपुर में शनि अमावस्या पर सभी शनि मंदिरों में भक्तों की भीड़ रही। इस दौरान तेलाभिषेक सहित कई धार्मिक कार्यक्रम हुए। प्रतापनगर पुलिस चौकी के सामने स्थित हनुमान शनि धाम पर सुबह से ही दर्शनार्थियों के आने का सिलसिला शुरू हो गया। मंदिर के पुजारी गोपाल महाराज ने बताया कि पंडित दामोदर भारद्वाज वृंदावन वाले के सानिध्य में दिन भर कार्यक्रम जारी रहे। भक्तों द्वारा शनि भगवान की प्रतिमा पर तेलाभिषेक किया गया। इसके लिए मंदिर पर भक्तों के लिए निःशुल्क तेल की व्यवस्था रखी गई। राजस्थान सरकार के विधि एवं विधिक कार्य विभाग ने राजस्थान उच्च न्यायालय जोधपुर के फौजदारी प्रकरणों में पैरवी करने के लिए मंसूर अहमद सिद्दीकी को राजकीय अधिवक्ता एवं अतिरिक्त महाधिवक्ता के पद पर नियुक्त किया गया है। इस अवसर पर विभिन्न सामाजिक एवं सांस्कृतिक संस्थाओं, अधिवक्ता बंधुओं ने मंसूर अहमद सिद्दीकी को राजकीय अधिवक्ता एवं अतिरिक्त महाधिवक्ता के पद पर नियुक्त होने पर बधाइयां दी और उनका स्वागत किया। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।